नमस्कार दोस्तो जै मालक्ष्मी, मालक्ष्मी की करपा आप पर सदेव बनी रहे और मालक्ष्मी का प्यार आप की लिए कभी भी कम ना हो दोस्तो हार्तिक स्वागत करते हैं आप सभी का एक बार फिर से होगा वही जो इश्वर ने लिखा हुआ है और दोस्तों होगा वही जो इस खटना में आपको हमाज पताने वाले ही है लेकिन दोस्तों आप चाहो या ना चाहो लेकिन ये बात हो करी रहेगी बात कड़वी है लेकिन 100% सत्ते है जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना आपने वो कहा वत्तों अवश्य सुनी होगी कि सत्ति की ही हमेशा विजय होती है जी हाँ दोस्तों पैसे ही हम आपको बता दें कि आप लोगों की जो ये बात है जो ये सावधानिया है वे आप लोगों के साथ में कुछ दुर व हवाब लोग करने की कोशिश करते हैं और आपको पीट के बल भी गिराना चाते हैं लेकिन बस ये कहिए कि उपर वाले की माया है जो आप लोग हमेशा बचते चले आए हैं और उसी के आशिरवात से आप लोगों के जीवन में आप लोगों को नई उमीद की करण भी दिखी है आप से भी के बता दे आपके आसपडोस वाले आपका ही दोस्तों डंका बजाने लगे पूरे गली मोहले में आपकी जैजै कार होगी बस आप लोगों को ये गुप्त रास के बारे में पता होना बेहदी जरूरी है आप लोग को लेकिन कुछ साबधानी बनना है क्योंकि द आपको इस्तगित रखना होगा तो चलिए दोस्तों बिन देरी के उए बात कर लेते हैं आपकी कुछ महद दपूल साबधानियों के बारे में जीवन में क्या अच्छा हुआ है क्या बुरा हुआ है ये केवल भगवान ही जानता है दोस्तों देखिएगा कि धीरे धीरे आपनी गया था पूरे दिन की तो केवल और केवल आपके जीवन में खुशाली भरी गाताई होंगी तो दोस्तों बोले जैश्री कृष्ण आई अब जान लेते हैं 48 घंटे की कुछ साबधानियों के बारे में दोस्तों पारवारिक इस्तितियें हैं वे थोड़ी सी तनाप पूर्ण रहने वाली हैं आपका दोस्तों परिवार के किसी सदिसे के साथ में विचारिक मदवेद हो सकता है यानि कि आप कुछ और चाहते हैं करना और आपके परिवार के लोग कुछ और ही चाहेंगे आप से करवाने को जिसके कारण दोस्तों थोड़े से मदवेद हो सकत इसलिए आपसे थोड़ी सी निवेदन है कि परिस्तिती को देख करके अपनी वाणी का प्रयोग करें जहां मोहल गरम हो रहा हो तो दोस्तों वहां थोड़ा सा आपको चुप रहना होगा और थोड़ा सा दोस्तों ध्यान लीजिएगा बड़ों का सम्मान जरूर ही करें क्यों से ज़ादा जो है लोग सम्मान करना ही भूल जाते हैं बड़ों का आदर करना आपके पिता के साथ में भी आपके मदबित हो सकते हैं बैतर होगा कि आप अपने आप पर काबू रखें और आप अपने बड़ों के साथ में थोड़ा सा अच्छे से व्यवार करें वा उनका आदर सम्मान करें दोस्तो थोड़ी चीजे आपको शांती से सुलजाने की आवशकता है और थोड़े ये भी सोचना होगा किया यह समय आपका बहुत मैदपून है इसलिए कोई भी निर्णेले वैसोच समझ के लिए और ये भी समझ लीजिए कि वै आपके लिए उचित होगा या फिर नहीं कारेशेत्र में सफाई या रखरखाव संबंदित कामू में समय वितीध हो सकता है अपनी जरूरत्यों की चीजों को सम्हाल कर रखें आफिस में साथियों से महदपून जानकारी मिल सकती है अपनी फाइल वा पेपर वर्ग में भी विवस्ता बना के रखें लव लाइफ की बात की जाए तो घर में सुक सम्रद्धी के लिए मोहल बना रहेगा पति-पत्नी के बीच में बहतरीन समय फितीध हो सकता है विवा संबंदों में थोड़ी सी दूरी आ सकती है स्वास को लेकर के बात की जाए तो मानसिक पेशियों में खिचाव और दर्द की समस्या हो सकती है जो कि दोस्तों आपको वयाम करने के बाद में ही सही हो सकती है इस समय आपका कोई अटका हुआ काम राजनेता की मदद से सुलस सकता है अपने कामों में फिटनेस को लेकर के आपको काफी ध्यान रखनी के आवशकता है पर दूसरों की बातों में जल्द काम से दूर रहे नहीं तो बड़ी मुसीबत आपके पीछे पर सकती है कुछ समय से जिन कारे को लेकर आप प्रयास रथे उनका उचित परिणाम आप लोगों को समय रहते मिलने वाला है प्रती द्वंदी भी अब आपका साथ देंगे जो लोग पीट पीछे आपकी बुराई में जा सकते हैं सरकारी कामों से जुड़े बिजनिस में अच्छी सफलता मिलेगी सरकारी नौकरी के लिए कोशिश कर रहे जातकों के लिए आज-दिन काफी प्रेडना दायक रहने वाला है आपके आलज की वजह से आपका बढ़ता बजन आपके स्वास्त पर काफी प्रभ अपने इस्राव के सामने योजना की चर्चा ना करें लव पार्टनर के साथ में भी बदलते रिष्टों के लिए थोड़ा विचार विमर्श करना चाहिए बदलते वातावरिन की वज़ा से सर्दी जुखाम खासी में तकलीव रह सकती है इसलिए दोस्तों इस समय आप लोग इस समय में किसी भी कारण आप अपनी उर्जा के साथ में कारे करिए यही तकी दोस्तों अपना कारे काफी अच्छे से संपन्नी भी होगा और दोस्तों कारे शेत्र में भी आप लोग किसी से भी लड़ाई जगड़ा कर सकते हैं इसलिए दोस्तों आप लोगों को अपने व आप लोग अपने जीवन में आइँ हैं दोस्तो इसका दिन रात आपको शुक्रियादा करना है धन्यवाद करना है जिनकी वज़ा से आप लोग इस संसार का सुक मिल पाया है और दोस्तो इसके साथ ही अब भाई के साथ में आप लोगों का कोई नरो कोई बड़ी डील हो सकती जिससे कि दोस्तों आप लोगों को बहुत जादा फायदा भी हो सकता है मुबाइल पर कोई ऐसी सूचना मिल सकती है जो कि दोस्तों आप लोगों को किसी कमपनी में पैसा निवेश करने के लिए कर सकती है कि दोस्तों आप लोग अपने बड़े बुजर्गों से या फिर किसी सलहकार से भी सलहा लेने के बाद में ही निवेश करें अनित दोस्तों आप लोगों को किसी भी प्रकार की धोका धड़ी हो सकती है तो दोस्तो बेहदी सावधान रहें इस समय आप लोगों को बहुती जादा लाब भी होगा और दोस्तो बहुत जादा हानी होने की भी संकेत है तो ऐसे में किसी भी कारे को दिखावे के लिए ना करें दोस्तो जरूरत से जादा खर्चा ना करें क्योंकि दोस्तो आपकी आर् बाद ना करें क्योंकि समय बार बार नहीं आता है। दोस्तों इश्वर मौका केवल एक ही बार देते हैं उस मौके का लाब जरूर उठाएं। जगड़े की इस्तिती बनाता है तो उससे आपको सावधन रहना होगा नहीं तो वे एक नया शड़ेंद्र आपके लिए रच सकता है। इन दिनों में दोस्तों आपका स्वास्त काफी अच्छी तरह से बना हुआ है इसलिए दोस्तों थोड़ा खास अपने आपको थोड़ा स कोशिश करिये। दोस्तों कोई नई खोचपन निकल सकते हैं हाला कि इंटरनेट का जमाना अब आ गया है तो मुबैल पर ही पढ़ना लिखना जादा पसंद हो गया है। लेकिन दोस्तों वहीं पर ही मुबैल से कुछ नुकसान दायक इस्तितिया उत्पन हो सकती हैं। इन स क्योंकि दोस्तों जो बहुत दिनों से बरवदू की तलाश में निकल रहे थे उनकी अब तलाश पूरी होने वाली है। कुल मिलाके दोस्तों आपका दिन थोड़ा खटा थोड़ा मीठा रहने वाला है। हम आशा करेंगे कि आने वाले अगले सभी दिन आप सभी के काफी अच्छे से व्यतीत हो और मादारानी की करपा से शिफ शंकर की करपा से श्री गनेश की करपा से आपके घर में रिद्धी सिद्धी हमेशा विराज मान रहें। तो दोस्तों आशा करते हैं कि वीडियो में दी कई चानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा ताकि दोस्तों आपको नित्य प्रती दिन दैनिक राशी फल मिलता रहे तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाइ